अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अच्छा जी, आज जो है हम जा रहे हैं बाहर घूमने के लिए। अब देखते हैं कि किस जगह जाते हैं। तो सोच रहे हैं कि long drive पे जाएं, बच्चे भी रेडी हैं और आज संडे का दिन है, तो चलते हैं। चलें अपने व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। बच्चे भी आ गए हैं और आपको बच्चों से भी मिलवाते हैं। अबू ज़र इधर आओ, बात सुनो, इधर आओ। हाँ जी अबू ज़र, कहाँ जा रहे हो आप?
हम पता नहीं अभी कोई पक्का नहीं हुआ, अभी जाएंगे फिर पता चलेगा।
डिसाइड नहीं हुआ अभी? अच्छा चले ठीक है। और आमना भी रेडी है? हाँ आमना भी रेडी है।
सारे सारे मामू बस गए हैं गाड़ी लेने, वो आ जाए फिर चलते हैं।
अच्छा जी, बहन मेरी आ गई है और उनसे मिलवाते हैं आपको। हाँ जी,
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब लोग? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। जी मैं अम्मी के घर आ गई हूँ और बच्चे रेडी हैं, तो बस जी चलते हैं, फिर आप भी हमारे साथ चलें।
कैसी हो हमना? आमना कहाँ जा रहे हैं हम?
ठीक। हम long drive पे।
long drive पे जा रहे हैं। अच्छा वाह भाई वाह, कपड़े तो बहुत अच्छे पहने हुए हैं और आपको सर्दी लग रही है, शूज़ भी पहने हुए हैं। हाँ अच्छा, आज खुश हो मामू के साथ जा रहे हो? उस दिन तो नहीं जा सके,
नहीं जा सके, आज खुश है ना।
आज खुश हो? चलो देखो, देर आए दुरुस्त आए, ठीक है ना। <laughs> क्या कर रही है आमना? अच्छा जी, बच्चे जो है इंतज़ार कर रहे थे मामू का, क्योंकि भाई मेरे गए हुए थे पेट्रोल डलवाने गाड़ी में, और लेकिन देर से फिर आए थे। बस जी उनको दोस्त मिल गए थे उनके, तो इसलिए उनको थोड़ी देर हो गई थी, वो देर से आए थे। अभी कोई डिसाइड नहीं हुआ क्योंकि देर हो गई है,
के बाद
मैंने रख लिया
तो इसलिए फिर जो
क्वाइटली
मेरी उस्तानी ने मुझे कह दिया, मैंने रख लिया।
है ना क्या कहते हैं, अब निकल रहे हैं और बहुत ही देर हो गई है।
क्वाइटली कोई
देखिए फिर अब नज़दीक नज़दीक ही कोई जगह होगी तो जाएंगे।
आज आमना ने मार, आज आज आमना
क्विकली होता जल्दी,
तो
बच्चा बच्चा आज आमना
क्वाइटली भाई खामोश हो जाओ,
हमारी
आज आमना
मकसद यही है हमारे धूप में
ना हमारी सारी
खामोश रहो,
बैठना
आज आमना
हमारे पास
कि ना
ने ना मम्मा से मार खड़ी है।
चार स्कूल स्कूल है ना, सारी
धूप में बैठे हैं क्योंकि
नॉट कार।
टीचर इंग्लिश बोल रही है, मैडम भी इंग्लिश हमारी।
अम्मी के घर बहुत सर्दी थी। जैसे हम आए हैं तो घर से हम नहा कर
वो है आज आमना ने
फिलहाल ये लुबैना अच्छा नहीं कर रही भाई आमना, ये आमना के साथ मुझे बड़ी कंप्लेंट मिल रही है लुबैना की।
आए थे और हम हम जो है ना चाह रहे थे कि कोई ऐसी जगह हो जहाँ पे धूप में बैठ जाए।
हाँ।
पार्क में भाई कह रहे हैं, लेकिन हम कह रहे थे पार्क में ना जाए, चलो थोड़ी सी तो long drive हो जाए। और साथ है दरियाए चनाब, तो बच्चे वहीं पर कह रहे हैं, देखें फिर कहाँ जाते हैं।
अच्छा जी, सारे रास्ते ही मामू जो हैं बच्चों के साथ बातें करते गए थे। आपको आवाज़ भी आ रही होगी कि मामू बच्चों के साथ वो एक दूसरे की शिकायतें लगा रहे थे और मामू इनकी शिकायतें सुन रहे थे। <laughs> अच्छा जी, हम फाइनली पहुंच गए थे chanaab Park, लेकिन ये पार्क जो है कोविड की वजह से पहले बंद रह गया था, तो हम अब गए तो थे लेकिन कोई रश नहीं था और झूले भी सारे बंद थे इस पार्क में और इतनी सफाई भी नहीं थी। लेकिन ये क्योंकि chanaab Park है तो बच्चे कह रहे थे कि हमने दरियाए चनाब देखना है, तो बस इस वजह से फिर हम अंदर इंटर हुए थे। तो ये देखिए पानी भी जो है खुश्क हुआ हुआ है, थोड़ा सा था, ज़्यादा नहीं था पानी, जैसे कि होता है बहाव गर्मियों में होता है पानी का बहाव, सर्दियों में तो नहीं था इतना। और भाई मेरे ड्रोन उड़ाने लग गए थे कि उनको तो इस तरह की जगह चाहिए थी। जाते साथ ही बच्चों ने जो है हॉर्स राइडिंग की थी और कैमल पर बैठे थे। तो बस यही चीज़ें थी वहाँ पे, झूले सारे बंद थे। तो हमने कहा थोड़ी सी देर यहाँ रुकते हैं, बच्चे भी इंजॉय कर लें, हॉर्स राइडिंग भी कर लें और जो है ऊँट पर भी बैठ जाएं। इसके बाद हमने जाना था जो दरियाए चनाब के साथ पार्क है, उस साइड पे फिर हमने जाना था। बस ये बहुत ही मज़ा आ रहा है और इंजॉय कर रहे हैं हम सभी। और जो है इस तरह बाहर निकले तो बहुत अरसे के बाद तो बहुत ही इंजॉय करते हैं और बहुत ही मज़ा आता है। बच्चे तो बहुत ही खुश हैं। और दिखाती हूँ आपको कि अम्मी जो हैं वो तो बैठी हुई हैं और इंजॉय कर रही हैं, बच्चों को देख देख कर खुश हो रही हैं। बस ये बच्चों ने हॉर्स राइडिंग भी कर ली थी और कैमल पर भी बैठ लिया था। आमना और हमना तो नहीं बैठे थे क्योंकि इनको डर लगता है। तो बस यहाँ पे कुछ भी नहीं था, तो हमने फाइनली डिसाइड किया था कि हम जो chanaab Park है, जो चनाब के साथ एक दूसरा भी पार्क है, उसी साइड पे चलते हैं।
बस जी, अब हम वापस जा रहे हैं। इस पार्क पे कुछ भी नहीं था, झूले सारे बंद थे। बच्चों ने बस झूलों पर बैठ के तस्वीरें ही खिंचवा ली थी और तो ये बंद थे। तो बस वैसे भी मेरे भाई ने जो इसके साथ वाला जो पार्क है दूसरा, उसका नाम भी Chanaab Park है, तो वो नहीं देखा हुआ था, तो वो कह रहे थे कि वो भी मैं देख लूँगा। हम तो पहले भी वहाँ जा चुके हैं। आपने मेरे शुरू में जो व्लॉग जिन्होंने देखा हुआ है, हम जो हैं Chanaab Park पहले भी जा चुके हैं, तो लेकिन बच्चों ने झूले नहीं झूले थे, तो हमने कहा उधर ही ले चलते हैं। हल्के हमारा दिल बिल्कुल नहीं था, लेकिन बच्चों की एक्साइटमेंट देख के हम फिर रेडी हो गए थे जाने के लिए। जो ये Chanaab Park बना हुआ है ये बहुत ही अच्छा बना हुआ है, और क्योंकि ये ओपन रह गया है, जब कोविड भी था तब भी ये ओपन ही था, तो इसलिए ये साफ़ सुथरा भी है ये वाला पार्क। बस ये जो पार्क है ये मुजफ्फरगढ़ के एरिया में आता है, तो ये उधर ही बिल्कुल साथ लगता है मुजफ्फरगढ़ वाले लोगों को। तो वहाँ से ट्रिप भी आए हुए थे बच्चों के, स्कूल जो है ट्रिप आए हुए थे, और ये बहुत सारे ट्रिप आए हुए थे बच्चों के वहाँ और लड़कियों के। बस ये जब हम वहाँ गए थे तकरीबन शाम ही होने वाली थी। और ये देखिए परिंदे दिखा रही हूँ आपको। आमना और हमना तो परिंदे देखकर, जो ये क्राउ थे देखकर बहुत ही खुश हो रही थी। और बच्चों को इस वजह से लेकर आए थे कि यहाँ पर झूले हैं, और जो है बच्चों को तो बस ये होता है कि हमने राइड्स लेने हैं, तो बस वो तो राइड्स लेने के लिए ही आए थे यहाँ पर। और ये पार्क बहुत ही अच्छा बना हुआ है। ये सारा व्यू मैं आपको दे रही हूँ। पार्क बहुत ही अच्छा था, और पानी देखकर हमना और आमना तो बहुत ही खुश हो रही थी। बस ये बच्चे जो हैं वो मामू को कह रहे थे कि हमने झूले झूलने हैं, हमें झूले वाली जगहों पर लेकर जाएं। तो मामू जो है उनको राइड्स दिलाने के लिए लेकर गए हुए थे, और अम्मी, मैं और मेरी बहन जो हैं, हमने कहा था कि हम थोड़ी सी रिफ़्रेशमेंट कर लेते हैं, और हमारी चाय पीने का दिल कर रहा था। तो बस ये हमने बैठ के रिफ़्रेशमेंट की थी, फिर बच्चों को भी बुला लिया था। पहले तो हमने जाते साथ ही कोल्ड ड्रिंक्स ली थी और फिंगर चिप्स मंगवाई थी।
हमें तो ये था कि हमें चाय मिल जाए और ख़ुसूसन शाम के टाइम तो हमारी चाय मस्ट होती है।
हाँ जी, केचप डाल दें हल्की सी, मसाला भी लाइट सा डालें बस।
बस ये फिर हमने फिंगर चिप्स बनवा ली थी और बच्चों को भी भूख लगी हुई थी और हम भी चाह रहे थे कि, कि हल्का फुल्का कुछ हो जाए साथ में। तो बस बच्चों को भूख थी तो वो तो जल्दी जल्दी खा रहे थे क्योंकि उन्होंने फिर झूले लेने जाना था। मामू कह रहे थे कि जल्दी जल्दी खा लो, फिर मैंने आपको लेके जाना है झूले वाली साइड पे। तो हमने फिर सोचा कि उसके बाद ही हम चाय पियेंगे जब बच्चे झूला झूलने जाएंगे। जब बच्चे राइड्स लेने चले गए थे तो तब हमने बैठकर सुकून से चाय पी थी और हमने फिंगर चिप्स की प्लेट और बनवाई थी। बहुत ही मज़ा आया था और हमें कितनी देर से चाय की तलब हो रही थी। बस ये अब बहुत ज़्यादा ही शाम हो गई थी और तकरीबन रात ही होने वाली थी जब हम वहाँ से निकले थे और बच्चों को भूख लगी हुई थी और फिर हमने डिसाइड किया था कि किसी ओपन एरिया जगह पर जाकर खाना खाते हैं। तो ये मुल्तान वाली साइड पे फिर हम आ गए थे और ये ग्लोबल विलेज जो है रेस्टोरेंट खुला है ये ग्लोबल विलेज नाम से और यहाँ भी बच्चों को झूले मिल गए थे। तो बस जी इतनी देर में हमने खाना ऑर्डर दे दिया था और जो बच्चे हैं वो झूलों पर इंजॉय कर रहे थे यहाँ पर। और ये भी मुल्तान में ही खुला हुआ है ओपन एरिया रेस्टोरेंट और बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो जो मुल्तान के रहने वाले हैं वो ज़रूर ट्राई करें, यहाँ जाएं। वैसे तो यहाँ पे अंदर भी जगह बनी हुई थी, हॉल बना हुआ था, लेकिन जो है हमने बाहर ही बैठने को ज़्यादा प्रेफर किया था। बस जी बच्चे जो हैं जितने भी राइड्स ले लें इनका दिल नहीं भरता। यहाँ पर भी वो झूले ले रहे थे और इनका दिल नहीं भर रहा था। उनको यहाँ पर भी झूले मिल गए थे और वो बहुत ही खुश थे। और मामू भी जो हैं उनको एंजॉय करवा रहे थे, उनको झूला दे रहे थे। बस ये मामू ही Chanaab Park पर भी इन्हें झूले झुलवाते रह गए हैं और यहाँ पर भी मामू ही इंजॉय करवा रहे थे और हमारी जो है माओ की जान छुटी हुई थी <laughs> और हम जो है इतनी देर में अपनी टेबल पर बैठे हुए थे।
बस ये बच्चों से पूछ कर ही फिर हमने ऑर्डर दिया था। तो बच्चों को वैसे तो बारबेक्यू ही पसंद होता है, लेकिन जो है उस दिन हमने चिकन फ्राइड राइस मंगवाए थे और चिकन मखनी हांडी मंगाई थी और बच्चों के लिए जो है कबाब ऑर्डर किए थे। बस ये ये कुछ मंगाया था और साथ में कोल्ड ड्रिंक थे और बहुत ही मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया। खाना बहुत ही टेस्टी था और बहुत ही रश था इस जगह पर, बहुत सारी फैमिलियाँ आई हुई थी, हर कोई खूब इंजॉय कर रहा था और जो है बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे। बच्चों को बहुत ज़्यादा ही भूख लगी हुई थी और बच्चों से भूख बर्दाश्त नहीं हो रही थी। बस थोड़ी देर के बाद ही फिर खाना आ गया था और हमने खाना एंजॉय किया था और कबाब बहुत ही मज़ेदार थे, बहुत टेस्टी। तकरीबन सब खाना ही अच्छा था। चिकन मखनी हांडी तो बहुत ही मज़ेदार थी और बहुत टेस्टी थी और उसमें इतना मसाला भी नहीं था और बच्चों ने बहुत शौक़ से खाई थी। बच्चों को इतनी भूख लगी हुई थी, उन्होंने तो इंतज़ार ही नहीं किया और फ़ौरन ही डालने लग गए थे और बच्चों के मामू भी कह रहे थे कि पहले इनको सर्व करो। बस जी ये था मेरा आज का व्लॉग और बहुत ही इंजॉय किया। इंशाअल्लाह ताला आपको मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। ओके जी, अब दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।